नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका दजलेवी में दोस्तों आज के समेहते पूर्ण वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि सूखी मचली खाने के क्या फायदे होते हैं बहुत सारे लोग दोस्तों ऐसे होते हैं जो कि ताजी मचली नहीं पर्चेस कर पाते हैं वो महंगी होती है तो सूखी मचली खाकर गुजारा करते हैं दोस्तों इस सूखी मचली के भी अपने फायदे होते हैं इसलिए इसको किसी भी तरीके से आप दरकिनार मत करिएगा आप पूरा वीडियो देखिए और इस महत्पूर्ण जानकारी से आउगत हो जाएए ताकि आपको भी इसका बहतर लाप राप्त हो सके दोस्तों सूखी अचली लोग इसलिए बनाते हैं क्योंकि ये बड़ी आसानी के साथ कम वाल्यूम एक्वायर करती है और बहुत दूरी तक इसको भेजा जा सकता है इसके पावडर बनाया जा सकता है इसको ऐसे भी सबजी के रूप में बनाकर खाते हैं लोग इसके बेनिफिट जबरदस्त होते हैं दोस्तों और उनमें से सबसे पहला बेनिफिट है आखों के लिए जी हाँ दोस्तों आखों की समस्या जिसको भी है यानि विजन क्लियर नहीं है आखें बहतर नहीं है समस्या हो रही है दृष्ट की तो ऐसे लोगों को सूखी मचली अगर आप खिलाते हैं उसका प पाइदा दोस्तों इसकीन के लिए होता है यदि किसी की इसकीन में दुनिया भर की बीमारियां हैं तरह तरह के दाग धब्बें हैं उनको यदि वो कम करना चाहता है और चाहता है कि उसको ओमेगा थ्री फैटी एसिड प्रॉपरली मिल जाए तो कोई कैपसूल खाने से बहतर हैं तो और भी जादा बहतर होगी तीसरा फायदा दोस्तों बालों के लिए होता है आप कितनी भी दवाईया कर लीजे दोस्तों लेकिन मैं बता दूँं अगर आपके बालों में इसकैल पच्छा नहीं है आपका जो बालों का जो नीचे सर्फेस है वो स्वस्त नहीं है तो तो आप कितनी भी कोशिस कर लीजे, कोई फायदा नहीं होने वाला, अगर आप चाहते हैं कि आपके बाल स्वस्थ हों, बढ़ियां हों, असामाईक रूप से सफेद ना हों, तो ऐसी स्तिती में दोस्तों आपको सूखी मचली का सेवन जरूर करना चाहिए, आपके बाल भी ब कम होने के कारण, तो निसेचन की प्रक्रिया नहीं हो पाती, जिसके कारण बहुत सारे लोगों के बच्चे नहीं हो पाते, तो इस चीज को अगर आप चाहते हैं कि बहतर हो तो सूखी मचली का सेवन करना प्रारंब कर दिजिए, इस पर्म की मोटैलिटी बहुत अच्छी ह हो जाएगी दोस्तों आपको कोई समस्या नहीं होगी तो दोस्तों यह सुख grassly खाने के यफदे अगर हमेरी इस जानकारी से ऑगत होकर साथ हिसाथई हैं अगर मेरे द्वारा दी गए इस जानकारी को अपलाई करेंगे तो ऐसी बहुत सारी समस्याओं से आप बचे रहेंगे साथ ही साथ मैं आप से कहूंगा कि इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजे ताकि अन्य लोग भी समयते पूंच जानकारी से लाभानमित हो सकें दोस्तों धन्यवाद